Assalamu alaikum and good afternoon everyone. Welcome to LEARN&SERVE ACADEMY, free platform for all JKSSB exams. आप सबको पता ही है कि VLW का सिलेबस हमने ऑलमोस्ट टेन ट्वेल्व डेज़ पहले स्टार्ट किया था और उसमें हम लोगों ने एप्टीट्यूड एंड रीजनिंग के ऑलमोस्ट फिफ्टीन सिक्सटीन लेक्चर्स को ऑलरेडी हम लोगों ने अपलोड किया है और अकॉर्डिंगली हम कंटिन्यू इस प्रोसेस को करेंगे और जितना हमारा टारगेट है 45 डेज़ में, 45-50 डेज़ में ऑलमोस्ट हम एप्टीट्यूड एंड रीजनिंग को कंप्लीट करने की कोशिश करेंगे। आज जो हमारा टॉपिक है वो है कि जो हम लोगों ने एक टॉपिक पढ़ा था interest, simple interest and compound interest, आज हम उसी पे यहाँ पे क्वेश्चंस करने वाले हैं। और हम यहाँ पे आप देख सकते हो कि आप लोगों ने जो पढ़ा है तो JKSSB किस पैटर्न का, किस पैटर्न के क्वेश्चंस पूछता है JKSSB, तो उसी चीज़ को हम यहाँ पे देखने की कोशिश करेंगे। लेक्चर को स्टार्ट करने से पहले मेरी आपसे यही रिक्वेस्ट है कि अगर आप इस चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। क्वेश्चन नंबर वन क्या बोल रहा है, what sum of money will fetch a simple interest of rupees three nine zero zero for two and half years at the rate of thirteen percent per annum. Question पूछ रहा है कि कौन सा सम ऑफ मनी, कितने पैसे होंगे जिस पे सिंपल इंटरेस्ट कितना आएगा, थर्टी नाइन हंड्रेड, कितने टाइम के लिए, two and half years at the rate of thirteen percent per annum. तो क्वेश्चन को अगर हम यहाँ पे सॉल्व करने की कोशिश करेंगे, हमें पता ही है कि जो सिंपल इंटरेस्ट की फार्मूला है वो क्या है, simple interest is equal to principal into rate into time divide by hundred. ये हम सबको पता ही है। और हमें क्या देखना है, वहाँ से ही दिया गया है सिंपल इंटरेस्ट। हमें कैलकुलेट क्या करना है, पहले आप लोगों को ये पता होना चाहिए कि हमें यहाँ पे प्रिंसिपल को कैलकुलेट करना है, हमें प्रिंसिपल को कैलकुलेट करना है, ना कि हमें टोटल अमाउंट देखना है। हमें टोटल अमाउंट नहीं देना, देखना है, हमें सिर्फ प्रिंसिपल को देखना है। क्यों देखना है प्रिंसिपल को, क्योंकि क्वेश्चन पूछ रहा है कि आ, आ, किस, कितने पैसे होंगे जिस पे सिंपल इंटरेस्ट थर्टी नाइन हंड्रेड आप लोगों को देना पड़ेगा। तो कितने पैसे है वो हमें पता है कि जो वो प्रिंसिपल होता है, जो पहले एक इंसान उधार लेता है, तो उसी पे सिंपल इंटरेस्ट आता है। अगर क्वेश्चन पूछता है कि आ, किसी पर्सन ने कुछ प्रिंसिपल कुछ उधार लिया पैसा और उस पर इतना इंटरेस्ट आया, अब फिर क्वेश्चन पूछता है कि टोटल अमाउंट ही कितना बनेगा, तो तब हम अमाउंट की बात करते हैं। लेकिन यहाँ पे पूछ रहा है कि सिंपल इंटरेस्ट जो थर्टी नाइन हंड्रेड रुपीज़ का आया वो किस पैसे पे आएगा, कि यानी कि उधार कितना लिया है, तो उस चीज़ को हम क्या बोलते हैं, उस चीज़ को हम प्रिंसिपल कहते हैं। और इसी चीज़ को अगर हम यहाँ पे सॉल्व करेंगे, हमें पता ही है क्वेश्चन में उधर से ही सिंपल इंटरेस्ट दिया गया है थर्टी नाइन हंड्रेड, प्रिंसिपल हमें कैलकुलेट करना है।
प्रिंसिपल हम लोगों को कैलकुलेट करना है। इसके बाद रेट कितन, कित, कितना दिया गया है? Thirteen percent. Time two one by two years. इसको मैंने बोला दो तरीके सॉल्व करने के होते। टू वन बाई टू, या तो मैं इसको ऐसे लिखूंगा two plus one by two, that is two plus one by two is two plus one by two is zero point five, that is two point five. या तो मैं ऐसे लिखूंगा या इसको ऐसे भी लिख सकते हैं हम, two one by two is, इसको मल्टीपल करके टू टू ज़ार फोर प्लस ये वन हो जाएगा फाइव डिवाइड बाई ये टू हो जाएगा, that is again five by two, that is two point five. यानी कि two one by two is two point five. तो टाइम हमारा जो टू वन बाई टू दिया गया है वो किसके बराबर है? वो बराबर है टू पॉइंट फाइव और फिर डिवाइड बाई हंड्रेड। अब यहाँ पे अगर आप लोग देखोगे हमें P चाहिए तो हम इस P को ऐसे ही रखेंगे। हमारा अपना पहले क्या क्या है थर्टी नाइन हंड्रेड, हम ऐसे ही लिखेंगे। अब जो हंड्रेड यहाँ से P को डिवाइड में है वहाँ से होके मल्टीपल हो जाएगा, आप लोगों को पता है। Divide is equal to P अपना हम ऐसे ही रखेंगे और जो P को मल्टीपल है थर्टीन वो डिवाइड हो जाएगा इधर से, और टू पॉइंट फाइव जो P को मल्टीपल है वो अगेन यहाँ पे डिवाइड होगा। तो क्वेश्चन ये क्या बनेगा, three nine zero zero into hundred divide by thirteen into two point five. इसको अगर आप लोग सॉल्व करोगे तो आंसर आप लोगों का आएगा रुपीज़ ट्वेल्व थाउजेंड। अगर आप इस चीज़ को सॉल्व करोगे, यहाँ पे भी देख सकते हो थर्टीन वन ज़ार थर्टीन थ्री हंड्रेड। अब यहाँ पे बनता है ये टोटल में थ्री और एक दो तीन चार zero, three hundred into hundred is thirty thousand divide by two point five. तो आप लोग देख सकते हो यहाँ पे मैं टू पॉइंट फाइव के बदले टू पॉइंट फाइव के बदले में यहाँ पे ट्वेंटी फाइव लिख सकता हूँ और यहाँ से एक ज़ीरो आएगा, ट्वेंटी फाइव वन ज़ार ट्वेंटी फाइव वन ज़ार फाइव फिफ्टी बनेगा, ट्वेंटी फाइव टू ज़ार फिफ्टी और अपने तीन ज़ीरो, ट्वेल्व थाउजेंड आप लोगों का आंसर है। कि असल में ट्वेल्व थाउजेंड अमाउंट एक आदमी ने उधार लिया था और उसी अमाउंट पे थर्टी नाइन हंड्रेड इंटरेस्ट आया। कितने टाइम तक, टू पॉइंट फाइव ईयर्स तक उसको इंटरेस्ट आया थर्टी नाइन हंड्रेड। किस रेट पे जब इंटरेस्ट था थर्टीन परसेंट, और ये सिंपल इंटरेस्ट की बात हो रही थी, यानी कि यहाँ पे ट्वेल्व थाउजेंड आप लोगों का क्या है आंसर है, यहाँ पे ट्वेल्व थाउजेंड आंसर है। क्वेश्चन नंबर वन बिल्कुल इजी पैटर्न का क्वेश्चन था जो आप लोगों को एग्जाम में देखने को मिल सकता है। इसके बाद अगर हम क्वेश्चन नंबर टू की ओर जाएंगे, क्वेश्चन नंबर टू जो है ये बोल रहा है a sum becomes a sum becomes ten by nine times itself in one year find the rate of simple interest यानी कि एक पर्सन है जिसने उधार फॉर एग्जांपल लिया एक्स रुपीस और कुछ टाइम के बाद इस पे सिंपल INTEREST आया और क्वेश्चन बोल रहा है कि ये एक तो ये सिंपल INTEREST और जो ये अमाउंट है ये टोटल मिला के कितना बनता है ten times ten by nine times itself, यानी कि ten by nine times x. तो आप लोग इसको यहाँ पे देख सकते हो कि क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि जो आप लोगों का प्रिंसिपल होता है, let this is, जो आप लोगों का प्रिंसिपल है let this is equal to x. Principal हमारा क्या है एक्स, और अमाउंट, अमाउंट क्या होता है, अमाउंट होता है एक तो प्रिंसिपल प्लस इस पे जो INTEREST आएगा, अमाउंट और प्रिंसिपल और INTEREST को मिला के जो आता है उसको हम क्या बोलते हैं, यानी कि अमाउंट होता है एक तो प्रिंसिपल, एक तो प्रिंसिपल कितना हमने उधार लिया था प्लस और हम लोगों को इस INTEREST कितना देना है। यहाँ पे सिंपल INTEREST की बात हो रही है तो हम सिंपल INTEREST लिखेंगे, ये होता है अमाउंट। अब क्वेश्चन में वहाँ से ही दिया गया है कि जो अमाउंट है, जो अमाउंट है वो क्या बना है, वो ten by nine times sum है। सम कितना है हमारा प्रिंसिपल, जिसको एक्स लिखा हमने यहाँ पे, जिसको हमने कंसिडर किया एक्स, यानी कि उधार हम लोगों ने एक्स लिया था और हमें अमाउंट देना कितना पड़ा, ten by nine x, ten by nine x. अब अगर मैं इन वैल्यूज को पुट करूंगा इस इक्वेशन में तो मुझे पता ही है कि मैं क्या लिख सकता हूँ, जो अमाउंट है अमाउंट के बदले में क्या लिख सकता हूँ, ten by nine x, ten by nine x is equal to, यहाँ पे क्या है प्रिंसिपल, प्रिंसिपल के बदले में क्या लिख सकता हूँ, यहाँ पे देखो प्रिंसिपल के बदले एक्स, यहाँ तक आप लोगों को कोई दिक्कत नहीं होगी, is plus simple interest, plus simple interest. अब यहाँ पे देखो टेन बाई नाइन एक्स, ये एक्स यहाँ जाके माइनस हो जाएगा, is equal to simple interest, और वो किसके बराबर आएगा, यहाँ पे अगर हम क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करेंगे, यहाँ पे डिवाइड वन है, ten x into one is ten x minus nine into x is nine x divide by nine one ज़ार nine is simple interest, और वो किसके बराबर है, ten x minus nine x is ten x minus nine x is x, x by nine is our simple interest. और सिंपल INTEREST किसके बराबर होता है, आप लोगों को ये भी पता है कि जो सिंपल INTEREST होता है वो होता है P into R into T divide by hundred. अब आप लोगों को ये भी पता है कि सिंपल INTEREST हमारा कितना निकल के आया, x by nine is equal to P, principal को हमने कितना कंसिडर किया है एक्स, हमें क्या देखना है, रेट हमें कैलकुलेट करनी है, और टाइम उधर से ही दिया गया है कि a sum becomes ten by nine times itself in one year, time हमारा वन है डिवाइड बाई हंड्रेड।
यहाँ पे सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। एक्स बाई नाइन ऐसे ही रखेंगे। एक्स यहाँ से आर को मल्टीपल है तो यहाँ से डिवाइड होगा। हंड्रेड are को डिवाइड है तो यहाँ से मल्टीपल होगा। Is over are x और एक्स कैंसिल आएगा। आर कितना निकलेगा? हंड्रेड बाई नाइन और इसी हंड्रेड बाई नाइन को हम कैसे लिख सकते हैं? अलेवन आप देखो यहाँ पे मैं ऐसे भी, इसको भी ऐसे भी लिख सकता हूँ। अलेवन वन बाई नाइन देखो जो अभी मैंने तरीका बताया। नाइन एलेवन ज़ा ninety nine plus one divide by nine that is hundred by nine that is जो आंसर है हंड्रेड बाई नाइन भी आंसर है, या हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं eleven one by nine years मैं उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को यहाँ तक ये समझ आया होगा। जो मैंने पढ़ा यहाँ तक, आप लोगों को ये समझ आया होगा। इसके बाद हम क्वेश्चन नंबर थ्री की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री हमारा क्या बोल रहा है? क्वेश्चन नंबर थ्री जो है, वो बोल रहा है at simple interest of five percent six percent at eight percent for three consecutive years the interest earned is rupees seven sixty find the principal question बोल रहा है कि एक अमाउंट लिया, एक प्रिंसिपल हम लोगों ने लिया और प्रिंसिपल जो है पहले साल सिंपल इंटरेस्ट इस पे था फाइव परसेंट फिर नेक्स्ट ईयर इस पे इंटरेस्ट था सिक्स परसेंट और फिर थर्ड ईयर इस अमाउंट पे, इस प्रिंसिपल पे जो इंटरेस्ट था वो था एट परसेंट आप लोगों से पूछा जा रहा है कि जो टोटल इंटरेस्ट फिर तीन सालों में आया वो रुपीज़ सेवन सिक्सटी आया। तो क्वेश्चन बोल रहा है कि प्रिंसिपल फिर कितना है, कि कौन सा अमाउंट हमने उधार लिया था। हम क्या बोल सकते हैं कि जो सिंपल इंटरेस्ट है, यानी कि जो seven hundred sixty rupees simple interest आया, वो कितने टाइम तक आया है? एक तो सिंपल इंटरेस्ट जो पहले साल था, प्लस जो सिंपल इंटरेस्ट हमारा दूसरे साल आया, प्लस जो सिंपल इंटरेस्ट हमारे तीसरे साल आया। तीन साल सिंपल इंटरेस्ट, इस साल simple interest one, simple interest two दूसरे साल, third year simple interest three हमने रिप्रेजेंट किया और टोटल मिला के कितना बनाए? सेवन हंड्रेड एंड सिक्सटी रुपीज़। यही क्वेश्चन बोल रहा है। और अब ये क्वेश्चन नहीं, लास्ट वाला जो, और ये क्वेश्चन पूछ रहा है अब कि किस प्रिंसिपल पे फिर ये सेवन सिक्सटी आया। तो हम क्या करेंगे, हम सेवन सिक्सटी को ऐसे ही लिखेंगे यहाँ पे, is equal to simple interest पहले साल कितना होगा, एक तो प्रिंसिपल होगा इनटू रेट क्या है पहले साल, यहाँ पे आप देखो फाइव परसेंट है पहले साल, तो मैं यहाँ पे रेट के बदले लिखूँगा फाइव, और टाइम कितना है हमें पता है वन ईयर है, that is P into five into one divide by hundred, क्योंकि हमें पता है सिंपल इंटरेस्ट की फार्मूला क्या है, principal into rate into time by hundred plus दूसरे साल प्रिंसिपल सेम है, क्योंकि प्रिंसिपल तो क्वेश्चन ने नहीं बोला है चेंज होने को, प्रिंसिपल सेम है, उधार हमने वही पैसा लिया है जो लिया है, रेट दूसरे साल कितनी रेट है सिक्स परसेंट, टाइम है one year divide by hundred, third year principal P है और टाइम ये रेट कितनी है एट परसेंट, टाइम फिर से one year divide by hundred.
और इस चीज़ को अगर हम देखेंगे सेवन सिक्सटी ऐसे ही लिखेंगे तो यहाँ पे मैं क्या करूँगा, पी हर जगह है, पी जो है वो हर जगह है, यहाँ पे भी पी है, यहाँ पे भी पी है, यहाँ पे भी पी है, मैं पी को कॉमन लूँगा तो अंदर क्या बचेगा, five by hundred plus six by hundred plus eight by hundred, क्योंकि पी को मैंने क्या लिया, कॉमन लिया। अब यहाँ पे देखो सेवन हंड्रेड सिक्सटी में ऐसे ही रखूँगा, इज़ इक्वल टू पी भी ऐसे ही रखूँगा, तो यहाँ पे डिवाइड में हर जगह हंड्रेड है तो मैं डिवाइड में एक ही जगह हंड्रेड रख सकता हूँ और ऐड करूँगा five plus six is eleven, eleven eight is nineteen. ये आप लोगों को अगर डिवाइड में सेम होगा, हम तीन हंड्रेड जो है उसके बदले एक ही लिख सकते हैं और ऊपर ऐड कर सकते हैं, ये आप लोगों को पता होगा मैथमेटिक्स में। अब ऐड किया तो हमारा क्या बना, seven sixty is equal to P nineteen into hundred. अब हमें क्या देखना है, प्रिंसिपल हमें देखना है। हम प्रिंसिपल को यहाँ पे ही रखेंगे, यहाँ पे क्या है हमारा सेवन सिक्सटी। अब हंड्रेड यहाँ से डिवाइड है तो यहाँ हंड्रेड मल्टीपल होगा और प्रिंसिपल को नाइनटीन यहाँ से मल्टीपल है तो यहाँ से क्या होगा, डिवाइड होगा। और ये चीज़ आप लोगों को पता ही है कि यहाँ से अगर डिवाइड है तो वहाँ आके क्यों मल्टीपल होता है, ये मुझे बोलने की ज़रूरत नहीं है। फिर भी थोड़ा सा जिन्होंने मैथ नहीं पढ़ा है तो असल में क्या करते हैं, हमें चाहिए पी, यानी कि पी के साथ जो यहाँ पे 19 है और 100 है इसको हमें ख़त्म करना है। पहले अगर हम 100 को ख़त्म करेंगे कैसे कर सकते हैं, अगर मैं यहाँ मल्टीपल करूँगा 100, अब मैंने यहाँ पे मल्टीपल किया 100, ये 100 खत्म होगा, हंड्रेड वन ज़ार हंड्रेड वन ज़ार वन आया तो यानी कि कुछ नहीं है अब। लेकिन अब मैंने खुद से लाया मल्टीपल में 100, जब मैंने खुद से यहाँ पे मल्टीपल में 100 लाया तो इक्वलिटी के इस साइड भी लाना है, यही मैंने बोला यहाँ पे 100 मल्टीपल होगा। अब मुझे ख़त्म करना है क्या, इसके बाद 100 को ख़त्म करने के बाद मुझे करना है 19 को ख़त्म। मुझे पता है जो 19 है ये कैसे ख़त्म होगा, अगर मैं डिवाइड में ऐसे 19 करूँगा, क्योंकि 19 वन ज़ा नाइनटीन वन ज़ा। अब मैंने डिवाइड में यहाँ से 19 किया तो इक्वलिटी के इस साइड भी 19 डिवाइड करना है, तो इसीलिए यहाँ पे 19 डिवाइड होगा। ये चीज़ आप लोगों को पता होगी, ये मुझे बोलने की ज़रूरत नहीं है, आप लोग अब शॉर्ट में याद रख सकते हो। पी को मुझे, मुझे पी अकेले चाहिए और पी के यहाँ मल्टीपल है 19, तो वो मैंने इधर से डिवाइड किया, और 100 यहाँ डिवाइड है पी को तो यहाँ वो मैंने मल्टीपल किया। यहाँ, यहाँ तक हमारा पी बन गया सेवन सिक्स ज़ीरो, पी हमारा फिर क्या बना सेवन सिक्स, अब यहाँ पे multiple one two three divide by nineteen, और इस चीज़ को अगर आप सॉल्व करोगे तो आंसर आएगा फोर थाउजेंड, यानी कि option C is the correct answer. और आप लोगों को भी ये चीज़ बोलूँगा यहाँ पे कि हम लोग यहाँ पे क्वेश्चन अगर कोई भी करते हैं तो इनमें दो तीन टाइम, दो तीन मिनट का टाइम यहाँ पे लगता है। क्यों लगता है दो तीन मिनट का टाइम? क्योंकि हमें बार बार यहाँ पे समझाना पड़ता है कि क्या हो रहा है। जब आप प्रैक्टिस करोगे तो आप लोगों का टाइम जो है वो वन मिनट तक पहुँचेगा।
और इसके बाद भी मैं आप लोगों को बोलूँगा कि जो VLW का एग्जाम है टोटल I guess hundred he question है, लेकिन टाइम है वन हंड्रेड ट्वेंटी मिनट्स। तो पहली ही बात क्वेश्चन को एक मिनट से ज़्यादा आप लोगों को मिलेगा। दूसरी बात, अगर आप देखोगे वहाँ पे अगर जीके के ट्वेंटी क्वेश्चन है तो उसको ट्वेंटी क्वेश्चन को ज़्यादा से ज़्यादा चार पाँच मिनट में तो ट्वेंटी क्वेश्चन हो जाते हैं, वहाँ पे आप लोगों के वो पंद्रह मिनट बच जाते हैं। और मैथमेटिक जो APTITUDE और रीजनिंग के क्वेश्चन है, इसमें भी ऐसे क्वेश्चन है, for example total thirty five question है, फिफ्टीन क्वेश्चन तो ऐसे होंगे जिनको आप लोगों को पाँच मिनट लगेंगे करने में, यानी कि जो दस मिनट वहाँ पे भी बचे वो भी आप लोगों को, यानी कि कुछ क्वेश्चंस आएँगे जिनको एक से दो मिनट का भी टाइम लग सकता है, दो ढाई मिनट का भी टाइम लग सकता है, लेकिन ओवरऑल आप लोगों का टाइम कम नहीं, मतलब वहाँ पे कम नहीं पड़ेगा, क्योंकि आप लोगों को देखना है कि अगर किसी क्वेश्चन को बीस ही सेकंड लगे सॉल्व करने में, उसके जो चालीस सेकंड है, कोई बड़ा क्वेश्चन है उसमें आप लोगों को कंज्यूम करना होगा। और जब आप प्रैक्टिस करोगे तो ऐसे क्वेश्चंस को भी आप लोगों को एक मिनट से ज़्यादा नहीं लगेगा। इसके बाद हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की ओर। क्वेश्चन नंबर फोर हमारा बोल रहा है simple interest on rupees one six eight zero for four years at seven one by two percent per annum is equal to simple interest on rupees twelve hundred at seven percent per annum for a certain period of time, the period of time is. Question बोल रहा है कि दो सिंपल INTEREST जो है, दो सिंपल INTEREST बराबर है। हम पहले ही क्या करेंगे, अब हमें पता है कि दो सिंपल INTEREST बराबर है, हम यहाँ पे यही लिखेंगे सिंपल INTEREST दो बराबर है। अब हमें यह भी पता है कि सिंपल INTEREST किसके बराबर होता है, P into R into T by hundred, यानी कि यहाँ से भी सिंपल INTEREST होगा P into R into T by hundred, और यहाँ से भी सिंपल INTEREST है P into R into T by hundred. अब क्वेश्चन पहले में क्या क्वेश्चन बोल रहा है कि जो पहला साइड है वहां पे क्वेश्चन बोल रहा है कि प्रिंसिपल कितना है सिक्सटीन हंड्रेड एटी, रेट कितनी है, एक सेकंड यहाँ पे क्वेश्चन में क्या बोल, रेट है seven one by two percent, that is seven one by two is seven point five percent, ये आप लोगों को पता है, यहाँ पे अभी मैंने दिखाया seven one by two is seven plus one by two that is seven point five, क्योंकि one plus two is zero point five, seven plus zero point five is seven point five, यानी कि पहले केस में principal one six eight zero, rate है सेवन पॉइंट फाइव और टाइम कितना बोला गया है यहाँ पे फोर ईयर, पहले केस में टाइम जो है फोर ईयर है और डिवाइड होगा, डिवाइड होगा हंड्रेड। अब दूसरे केस में क्या बोल रहा है कि प्रिंसिपल कितना है, प्रिंसिपल है is equal to simple और रुपीज ट्वेल्व हंड्रेड। अब प्रिंसिपल जो हमारा है वो ट्वेल्व हंड्रेड है, रेट कितना है सेवन परसेंट, इस वक्त रेट है सेवन परसेंट और टाइम हम लोगों को देखना होगा डिवाइड बाय हंड्रेड। बस आप लोगों को क्वेश्चन समझना है, इक्वेशंस दो लिखने हैं तो बात खत्म। यहाँ पे क्या करना है, अब हमें हंड्रेड और हंड्रेड कैंसिल हो जाएगा, क्योंकि यहाँ से डिवाइड में है हंड्रेड, ये ऊपर जाके मल्टीपल होगा, फिर यहाँ पे यहाँ पे हंड्रेड कैंसिल होगा, ये आप लोगों को पता है, हंड्रेड दो कैंसिल हो गए। अब यहाँ पे हमें कैलकुलेट क्या करना है, एक तो वन सिक्स एट ज़ीरो ऐसे ही रखेंगे, divide by seven point five भी ऐसे ही रखेंगे, इंटू फोर भी ऐसे ही रखेंगे, डिवाइड बाई जो यहाँ पे twelve hundred into seven T को मल्टीपल है तो यहाँ से डिवाइड होगा, twelve hundred into seven is T, यानी कि टी की हमारी ये इक्वेशन आई one six eight zero into seven point five into four divide by twelve hundred into seven. और जब आप कैलकुलेट करोगे इसको टाइम is T years. और वहाँ पे एग्जाम में almost most of the times आप लोगों को क्या मिलेगा, ऐसे आप लोगों को ये वैल्यूज़ मिलेंगे जो आपस में कैंसिल हो जाएंगे, ताकि कैलकुलेटर के बगैर आप लोग इजीली इसको सॉल्व कर पाओगे। टाइम हमारा क्या है, सिक्स ईयर्स, यानी कि option B is the correct answer. यहाँ तक हमारे सिंपल INTEREST तक फोर क्वेश्चन हो गए और ऑलमोस्ट यही पैटर्न आप लोगों को एग्जाम में देखने को मिलेगा। इसके बाद हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव की ओर। क्वेश्चन नंबर फाइव बोल रहा है the difference between simple interest and compound interest on a certain sum at ten percent per annum for two years is rupees two thirty, find the sum. मैंने आप लोगों को पहले ही पढ़ा है, अगर लेक्चर्स आप लोगों को कंपाउंड INTEREST के याद है, मैंने आप लोगों को वहाँ पे पढ़ा है कि जब सिंपल INTEREST और कंपाउंड INTEREST की डिफरेंस वहाँ से ही दी गई होगी और जो टाइम पीरियड है वो टू इयर्स होगा, ये पर्टिकुलर है फॉर टू इयर्स। तो आप लोगों को मैंने फार्मूला बताई है कि difference is equal to P R by hundred का होल स्क्वायर, ये मैंने आप लोगों को पहले ही बताया है। और यहाँ पे अगर आप देखोगे क्वेश्चन में क्या बोल रहा है कि डिफरेंस कितनी है, rupees two hundred thirty, two hundred thirty difference है। और आप लोगों को क्या कैलकुलेट करना है, सम, सम मतलब प्रिंसिपल को आप लोगों को कैलकुलेट करना है। रेट है टेन परसेंट यानी कि ten divide by hundred square. और आप लोगों को क्या करना है, two thirty is equal to P, यहाँ पे ten square is hundred and hundred square is ten thousand, दो ज़ीरो दो ज़ीरो कैंसिल हो जाएगा ये, और ये बचता है यहाँ पे हंड्रेड, हंड्रेड यहाँ से मल्टीपल होगा तो प्रिंसिपल हमारा टू थ्री ज़ीरो और दो ज़ीरो यानी कि ट्वेंटी थ्री थाउजेंड। क्या कोई ऑप्शन में ट्वेंटी थ्री थाउजेंड है? Option A is the correct answer. लेकिन ये फार्मूला कब है, जब टाइम पीरियड टू इयर्स होगा, वहाँ से दिया होगा। और कभी-कभी क्वेश्चन में आप लोगों को क्या होगा वहाँ पे, जब आप इस फार्मूला से आप यूज़ करोगे, आप लोगों ने वैल्यूज़ दिए तो वहाँ पे रेट भी नहीं दिया होगा, एक तो डिफरेंस दिया होगा और आप लोगों को सिंपल INTEREST वहाँ पे दिया होगा। तो आप लोगों को फिर पता ही कि सिंपल INTEREST की फार्मूला क्या है, P into R into T divide by hundred. वहाँ से आप लोगों को टाइम भी दिया होगा। अब टाइम तो हमें पता ही है कि ऑलरेडी टू है, टाइम तो हमारा टू है, तो यहाँ पे मैं किसकी वैल्यू कैलकुलेट कर सकता हूँ, पी आर की। यहाँ पे मैं ये समझाऊंगा एक बार। वहाँ आप लोगों को डिफरेंस है पी आर बाई हंड्रेड का स्क्वायर, तो मैं इसको ऐसे भी लिख सकता हूँ पी आर स्क्वायर को मैं ऐसे भी लिख सकता हूँ are into are और हंड्रेड स्क्वायर तो अपना पता ही है कि इसके बराबर है। यहाँ तक आपको पता है। अब वहाँ से क्वेश्चन में सिंपल INTEREST दिया गया है, आप लोगों को पता है formula P into R into time, तो ये फार्मूला वैलिड है टू इयर्स की, P into R into T by hundred. यानी कि हमारा यहाँ पे जब वैल्यू होगा वो किसके बराबर होगा, यानी कि सिंपल INTEREST को हंड्रेड हम मल्टीपल करेंगे, टू डिवाइड करेंगे तो हमारा पी आर निकल के आया। जो हमारा पी आर निकल के आया वो हम यहाँ पे पी आर के बदले पुट करेंगे, तो हमारा क्या डिफरेंस भी पता है, अब पी आर भी पता है, टेन थाउजेंड भी पता है, हम रेट को कैलकुलेट कर सकते हैं। इस पैटर्न का भी क्वेश्चन आप लोगों को एग्जाम में, और लास्ट टाइम आ, मैंने ये क्वेश्चन देखा है लेकिन वहाँ पे ये नहीं दिया था, रेट नहीं दिया गया था, सिंपल INTEREST दिया गया था। ये जे के एस एस बी की बात मैं कर रहा हूँ, मैंने खुद से ये क्वेश्चन पढ़ा एक जगह कि ये नहीं दिया गया था, ये दिया गया था, सिंपल INTEREST दिया गया था, और वहाँ पे आप लोगों को ऐसे इस पैटर्न से आप लोगों को ये क्वेश्चन को सॉल्व करना था। इसके बाद हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स की ओर। क्वेश्चन नंबर सिक्स जो है हमारा ये बोल रहा है कि question number six, if principal is ten thousand, वहाँ से ही दिया गया है कि प्रिंसिपल टेन थाउजेंड है और जो रेट ऑफ INTEREST है for first year it is ten percent and for second year it is twenty percent. Find total amount if interest is compounded annually. यानी कि अब कंपाउंड INTEREST की बात कर, हो रही है और आप लोगों को ये भी यहाँ पे बोला गया है कि INTEREST आप एनुअली, आ, मतलब एनुअली INTEREST आ रहा है, यानी कि एक साल जब कंप्लीट होगा उसके बाद जो INTEREST आएगा अब वो अमाउंट बनेगा, और यानी उसी का मतलब है कंपाउंडेड एनुअली। ये हम लोगों ने अच्छे से पढ़ा है कि एम, एम, ये जो कंपाउंडेड मंथली का मतलब क्या है, हाफ ईयरली का मतलब क्या है, क्वार्टरली का मतलब क्या है, एनुअली का मतलब क्या है, ये हम लोगों ने पढ़ा है ऑलरेडी। और हमें, हमने ये भी पढ़ा है कि जब रेट ऑफ INTEREST पहले साल अलग होगी, दूसरे साल अलग होगी, तीसरे साल अलग होगी, तो कंपाउंड INTEREST में अमाउंट की फार्मूला क्या है, अमाउंट is principal पहले साल आर वन बाई हंड्रेड, दूसरे साल आर टू बाई हंड्रेड, फिर तीसरे साल आर थ्री बाई हंड्रेड। लेकिन हमें पता है यहाँ पे दो ही है, तो अमाउंट हमारा कितना है, प्रिंसिपल कितना है ten thousand, amount is equal to ten thousand, amount is equal to principal के बदले ten thousand, one plus rate पहले साल कितनी है टेन परसेंट, दूसरे साल twenty percent, one by ten और दूसरे साल ट्वेंटी परसेंट। अब यहाँ पे आप लोग देख सकते हो इट इज़ टेन थाउजेंड, यहाँ पे मैं क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करूँगा, हंड्रेड वन ज़ार hundred plus ten, one hundred ten divide by hundred, और यहाँ पे hundred twenty divide by hundred, ये आप लोगों को पता होगा, हंड्रेड वन ज़ार hundred plus twenty divide by hundred. जब इस चीज़ को सॉल्व करेंगे तो ये आएगा यहाँ पे हंड्रेड हंड्रेड के चार ज़ीरो, ये कैंसिल हो जाएगा, ये बच गया one hundred ten into one hundred twenty. तो इस चीज़ को अगर आप सॉल्व करोगे, एक तो ज़ीरो दो पहले ही बाहर, ट्वेल्व वन ज़ार twelve, two one carry, twelve one thirteen, one three two zero zero will be your answer है कोई वन थ्री Two zero zero that means option number B is our correct answer. तो ये आप लोगों को यहाँ पे याद रखना होगा। और हम लोगों ने फार्मूला भी पढ़ी थी कि अगर रेट कंपाउंड INTEREST की मैं बात कर रहा हूँ, अगर पहले साल रेट होगी वन कुछ, फिर दूसरे साल अलग रेट, तो हम ऐसे जाते हैं वन बाई, और यहाँ पे टी नहीं होता इसको, R two by hundred, R three by hundred. और हम लोगों ने ये भी पढ़ा कि अगर अब रेट सेम होगी तो फिर फार्मूला क्या है, one plus R by hundred into one plus R by hundred is power N. लेकिन जब क्या होगा, कंपाउंड एनुअली। अब अगर साल में दो बार तो आर को डिवाइड टू करना है और यहाँ से टू एन बनेगा। अब अगर साल में चार बार तो यहाँ से डिवाइड फोर करना है तो फोर एन। अब अगर मंथली यानी कि साल में बारह बार, बारह बार ये कंपाउंड जो INTEREST है वो कंपाउंड होगा बारह बार इस साल में, तो डिवाइड बाई ट्वेल्व और यहाँ पे ट्वेल्व एन। यह हम लोगों ने ये फार्मूला ये सारी पढ़ी है कंपाउंड INTEREST के टॉपिक पे, और इसी पे क्वेश्चन भी आता है। हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन की ओर। क्वेश्चन नंबर सेवन बोल रहा है find the compound INTEREST on rupees four thousand at twelve percent for one year compounded half yearly. Half yearly का मतलब छः छः महीने के बाद INTEREST, मतलब इसमें चढ़ेगा छः छः महीने के बाद, और वही INTEREST जब सिक्स मंथ्स के बाद कंपाउंड INTEREST इसमें आया कुछ, फिर प्रिंसिपल प्लस कंपाउंड INTEREST मिला के अगले छः महीने के लिए प्रिंसिपल बनेगा। ये हम लोगों ने कंसेप्ट वाइज पढ़ा है। और हमें क्या देखना है, कंपाउंड INTEREST देखना है। और हमें पता है कि फार्मूला क्या है, amount is equal to principal, जब साल में दो बार ये होगा INTEREST, one plus R divide by two होता है डिवाइड में इस वक्त अपना हंड्रेड और यहाँ पे टू एन। ये हम लोगों ने ऑलरेडी पढ़ा है। इस, इसके बाद आप लोग क्या करोगे, अब, अब वैल्यूज़ को अगर पुट करेंगे हम यहाँ पे, हमें पता ही है कि जो प्रिंसिपल है वो कितना है, four thousand, one plus rate कितनी है twelve percent divide by two hundred, और एन हमारा टाइम कितना है वन ईयर इन्होंने बोला है एट ट्वेल्व परसेंट। यहाँ पे आप देखो, यहाँ पे इन्होंने बोला है INTEREST on rupees four thousand at twelve percent for one year, सिर्फ वन ईयर बोला है तो टाइम हमारा क्या है वन ईयर, यानी कि टू इंटू एन हमारा वन है। तो इसको अगर आप कैलकुलेट करने की कोशिश करोगे, four thousand two hundred one ज़ा two hundred, two hundred plus twelve is two hundred twelve divide by two hundred square, और अगर आप इस चीज़ को सॉल्व करोगे तो आंसर आएगा four four nine four point four. लेकिन ये हमारा क्या है, ये हमारा अमाउंट है, और हम लोगों को पता ही है कि अमाउंट क्या होता है असल में। एक तो प्रिंसिपल हम लोगों ने कितना लिया प्लस कंपाउंड INTEREST इसमें कितना है। अगर हम लोगों को अब कल कंपाउंड INTEREST कैलकुलेट करना होगा तो हमें क्या करना है, प्रिंसिपल को इधर इधर से माइनस करना है। अब देखो अमाउंट कितना आया, अमाउंट हमारा आया four four nine four point four और हमारा प्रिंसिपल कितना है फोर थाउजेंड, वही हमारा कंपाउंड INTEREST है, और वो कितना आएगा four four nine four point four को फोर थाउजेंड से माइनस करेंगे, वहाँ पे आएगा four ninety four point four.
Four ninety four point four आएगा वहाँ पे, यानी कि हमारा ऑप्शन नंबर सी जो है वो करेक्ट ऑप्शन है, ऑप्शन नंबर सी। इसके बाद क्वेश्चन, लास्ट क्वेश्चन में आप लोगों को, आप लोगों के सामने यहाँ पे डिस्कस करूँगा, और लेकिन ये मैं आप लोगों के लिए होमवर्क रखूँगा, मैं देखूँगा कौन इसका आंसर बताएगा। आप लोग फिर कमेंट्स में इसका आंसर मुझे बता सकते हो। और ये क्वेश्चन जो है, क्वेश्चन थोड़ा सा ट्रिकी है, लेकिन मैंने ऑलरेडी पढ़ा है इसको। क्वेश्चन नंबर एट, ये है हमारा क्वेश्चन नंबर एट, और इसके लिए मैं आप लोगों को ऑप्शंस भी नहीं दूंगा, मैं आप मैं देखूंगा कि आप लोग इसका आंसर बता सकते हो कि नहीं। प्रिंसिपल है टेन थाउजेंड, कंपाउंड इंटरेस्ट की बात हो रही है और कंपाउंडेड एनुअली। यहाँ पे मैंने जानबूझ के लिखा है एनुअली, क्योंकि अगर एनुअली के बगैर कुछ होता तो ये फार्मूला यूज़ नहीं होती। टाइम है two one by two years, rate है टेन परसेंट, आप लोगों को अमाउंट कैलकुलेट करना है। बस मैं थोड़ी सी हिंट आप लोगों को यहाँ पे दूंगा कि मैंने आप लोगों को एक जगह पढ़ाया था कि जब कंपाउंड एनुअली होगा और टाइम कुछ फ्रैक्शन में दिया होगा, ऐसे टू वन बाई टू, इस पैटर्न का जब अगर ये होगा तो उसके लिए हम एक अप्रोच यूज़ करते हैं। तो आप लोगों को वही अप्रोच यूज़ करके मुझे इसका आंसर बताना होगा। कमेंट बॉक्स में इसका आप आंसर बता सकते हो। मैं वेट करूंगा और मैं देखूंगा कितनों का ये सही हो जाएगा। मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोगों को ये लेक्चर पसंद आया होगा। जो भी यहाँ पे मैंने सात आठ क्वेश्चंस के पैटर्न आप लोगों को यहाँ से आप लोगों को आप लोगों के साथ डिस्कस किए, इसी पैटर्न के क्वेश्चन आप लोगों के J K S S B exam में बनेंगे। इससे टफ नहीं आता है, तो आप लोगों को बस इन्हीं इन, इसी पैटर्न पे आप लोगों को प्रैक्टिस करनी है और आप लोगों का क्वेश्चन इस पर बनेगा। फिर से मैं रिक्वेस्ट करता हूँ, अगर चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ चैनल को शेयर कीजिएगा। और इसके अलावा अगर आप लोगों को कोई सजेशन वगैरह देनी होगी तो आप वो कमेंट बॉक्स में हमारे साथ शेयर कर सकते हो। Thank you.